तो Nuh में हिंसा के बाद पुलिस का एक्शन लगातार जारी है। हिंसा के आरोपियों की तलाश में लगातार छापेमारी चल रही है।
आपको यह भी बताएं Nuh के जिस इलाके में पहाड़ी से फायरिंग करने का आरोप लगा था, वहां भी पुलिस की एक टीम इस वक्त जांच करने के लिए पहुंच गई है।
मैं इस वक्त नलेश्वर महादेव के उसी मंदिर के बैक साइड में हूं, क्योंकि भीड़ उस दिन इसी जगह पर थी और इसी बिल्डिंग के जो आपको गुलाबी रंग की ये बिल्डिंग दिखाई दे रही है, इसका ये पार्ट है और यहीं पर से फायरिंग के आरोप लग रहे थे कि जो फायरिंग है वो इस जगह से भी फायरिंग हो रही थी। जो ऊपर पहाड़ियां आपको दिखाई दे रही है, यहाँ से फायरिंग की जा रही थी और ताबड़तोड़ फायरिंग लोगों के ऊपर उपद्रवी कर रहे थे, वो दंगाई थे और उनको रोकने की यहाँ पर कोशिश इन पहाड़ियों से काफी की जा रही थी, लेकिन उनकी हाइट थी, ऊंचाई पर वो थे और इसी वजह से लगातार ताबड़तोड़ फायरिंग जो है उसके आरोप लग रहे हैं कि ऊपर से फायरिंग की जा रही थी। हालांकि A D G law and order से जब हमने सवाल किया था तो उनका यही कहना था कि जहां तक जांच के जिस तरह के भी वायरल वीडियोस या सोशल मीडिया में पोस्ट आएंगे उनके हिसाब से उनकी टीमें इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं, क्योंकि किसी तरह से किसी भी तथ्य को छोड़ा नहीं जा सकता। उनका ये भी कहना था कि जो आरोप लोग लगा रहे हैं कि पहाड़ियों से फायरिंग हो रही थी या फिर अलग अलग जो लोकेशन थी वहां से फायरिंग हो रही थी, ये सारा बैकग्राउंड देखा जा रहा है। और उसके साथ ही अधिकारियों ने इस मंदिर के चारों तरफ का राउंड लिया था और वहां पर जाकर मौका मुआयना किया, जो मंदिर के पुजारी थे उनसे पूछताछ की थी और इसी वजह से यहाँ पर ये पूरा जो यहाँ पर पूरा मैदान जो आपको बड़ा दिखाई दे रहा है, ये सारा मैदान उस दिन यहाँ पर भक्तों से भरा हुआ था।
और Nuh में हुई हिंसा के बाद जहां हरियाणा सरकार एक्शन मोड में है, वहीं केंद्र सरकार भी कई बड़े फैसले लगातार ले रही है,
फिलहाल Nuh में अर्धसैनिक बल के साथ साथ I R B तैनात है। वहीं अब यहां पर रैपिड एक्शन फोर्स का सेंटर भी बनाने की तैयारी शुरू हो गई है,
जिससे कि हिंसा के हालात पैदा होने पर उसे फौरन खत्म किया जा सकेगा।
दंगाइयों के खिलाफ सरकार का बड़ा प्लान, हिंसा से निपटने का ब्लूप्रिंट तैयार। Nuh में बनेगा रैपिड एक्शन फोर्स का सेंटर। Nuh में हुई हिंसा के बाद सरकार दंगाइयों और उपद्रवियों को ऐसा सबक देना चाहती है जिससे कि वो आगे कभी भी ऐसी हरकत करने की सोचे भी ना, और अगर वो ऐसी साजिश रचते भी हैं तो अंजाम देखकर उनकी रूह कांप जाए। Nuh और आसपास के इलाकों के लिए सरकार ने फुल प्रूफ प्लान तैयार कर लिया है। फिलहाल Nuh में केंद्रीय अर्धसैनिक बल की बीस कंपनियां तैनात हैं और हालात को सामान्य करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अब केंद्र सरकार ने Nuh को लेकर बड़ा फैसला लिया है। Nuh में जल्द ही रैपिड एक्शन फोर्स का ट्रेनिंग सेंटर बनाया जाएगा।
Nuh में रैपिड एक्शन फोर्स का ट्रेनिंग सेंटर बनाने की बड़ी वजह से दंगा जैसे हालात को कंट्रोल करना है। गृह मंत्रालय के सूत्रों की माने तो इसके लिए जगह भी चिन्हित कर ली गई है और जल्द ही इसका निर्माण भी शुरू हो जाएगा। इस ट्रेनिंग सेंटर में जवानों को दंगे से निपटने की ट्रेनिंग दी जाएगी। हरियाणा में कानून व्यवस्था खराब होने पर तुरंत जवानों को तैनात किया जा सकेगा।
इस ट्रेनिंग सेंटर की खास बात यह है कि हरियाणा, पंजाब और उत्तर भारत में जिस तरीके की परिस्थिति है उसी हिसाब से जवानों को खास ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि दंगा नियंत्रण में वो अपनी प्रभावी भूमिका दर्ज कर सके।
रैपिड एक्शन फोर्स दंगा नियंत्रक फोर्स है, जिसको दंगे की स्थिति में देश के अलग अलग हिस्सों में तैनात किया जाता है। हरियाणा में मौजूद समय में तैनाती के लिए मेरठ की rapid action force training centre से टीमों का डिप्लॉयमेंट किया जाता है, लेकिन Nuh मेवात इलाके में जब ये सेंटर बन जाएगा तो सीधे यहीं से फोर्स को भेजा जा सकता है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जैसे ही कानून व्यवस्था बिगड़ेगी, तुरंत केंद्रीय अर्धसैनिक बल की यह विशिष्ट टुकड़ी स्थानीय पुलिस की मदद के लिए हिंसाग्रस्त इलाकों में पहुंच जाएगी।